Hey everyone, welcome back to Aimers. तो दोस्तों, जैसे कि आपने वीडियो का टाइटल देखा होगा और थंबनेल देखा होगा कि हमें किस तरीके से उत्तराखंड Pareekshavani बुक पढ़नी है और इसका हम रिव्यू भी साथ साथ देखेंगे। तो दोस्तों, अभी तक जो भी उत्तराखंड के पेपर होते हैं उनमें Pareekshavani का सबसे ज़्यादा रोल होता है और अब जो एग्ज़ाम है वो ukpsc कराएगा। तो ukpsc में 90% उत्तराखंड के जो क्वेश्चन हैं, या हम कहें 90 टू 95% क्वेश्चन उत्तराखंड के जो आते हैं वो सारे Pareekshavani से ही आते हैं। ठीक है, तो यदि आप ukpsc के द्वारा ग्रुप सी के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं अब, तो आपको Pareekshavani पढ़नी है और जब आप Pareekshavani को कंप्लीट कर दोगे तभी आप दूसरी बुक के साथ जा सकते हो। लेकिन पहले आपको Pareekshavani ए टू जेड कंप्लीट करनी है। और यदि Pareekshavani से 30 या चालीस, 40 क्वेश्चन यदि Pareekshavani से आते हैं और चालीस क्वेश्चन का उत्तराखंड तो आता है, लेकिन उसमें से यदि 30 या 35 सवाल Pareekshavani के आते हैं तो आप उन क्वेश्चनों को सही ढंग से कर लेते हो तो आपको दूसरी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने Pareekshavani पूरी कंप्लीट नहीं करी है और आप दूसरी बुक पढ़ते चले गए तो आप उन 4 या 5 क्वेश्चनों के लिए आप Pareekshavani के जो बेसिक क्वेश्चन हैं उनको छोड़ दोगे तो ये आपको कट ऑफ में पीछे धकेलेगा या जो मेरिट लिस्ट है उसमें पीछे धकेलेगा। ठीक है, इसलिए आपको Pareekshavani कंप्लीट करनी है सबसे पहले, और आपकी जब Pareekshavani कंप्लीट हो जाए उसके बाद ही दूसरी बुक की तरफ आपको जाना है। तो हम देखते हैं एक एक करके कि क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़नी है। तो दो-, दोस्तों देखो, ये पहला पेज है Pareekshavani, तो आप सभी लोगों के पास होगी, ये थोड़ा पुरानी Pareekshavani है। तो इसमें आप देखोगे, सबसे पहले हम यहाँ पर जो इसकी विषय सूची है इसके बारे में देखते हैं। तो कुल यहाँ पर 22 लेसन्स हैं, 22 अध्याय हैं। इसमें से, अ, जो आपको क्या करना है कि पहले अध्याय को आपको सबसे पहले छोड़ देना है। ठीक है, पहले अध्याय को आप छोड़ लोगे और उसके बाद आप सेकंड चैप्टर से पढ़ते हुए चलेंगे और आप सीधे आगे पहुंचेंगे जब लास्ट में 21 चैप्टर आपके कंप्लीट हो जाएँगे। हालांकि ये थोड़ी पुरानी बुक है, लेकिन 21 का जो यहाँ पर जो नया वाला एडिशन आया है उसमें नया करंट अफेयर है, तो आप नई वाली बुक को लेंगे और उस करंट अफेयर को भी पूरा कंप्लीट करेंगे। और जब आपके 21 चैप्टर यहाँ से कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप फर्स्ट चैप्टर पढ़ोगे और उसके एक एक पॉइंट को आप याद करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों देखो, जैसे, आ, हम पहले चैप्टर की ओर चलते हैं। पहले चैप्टर में ये, आ, वन लाइनर फॉर्मेट में ये क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इनको देखो एक बार। तो सारे ये वन लाइनर फॉर्मेट में, और यही चीज़ें आपको बाकी जो 21 चैप्टर हैं उनमें भी दी गई होगी। ठीक है, तो 21 चैप्टर में भी यही चीज़ें आपको दी गई होंगी, लेकिन जब आप उन चैप्टरों को पढ़ लोगे उसके बाद आप इनको बिना देखे इनका जवाब देने में सक्षम हो जाओगे। ठीक है, आप यहाँ बिना देखे इनका जवाब यहाँ पर आप दे सकते हो। तो ये वन लाइनर क्वेश्चन पूरे 22 चैप्टर्स के हैं। तो पहला चैप्टर ये है, इसको आप सबसे लास्ट में पढ़ोगे। तो इसके बाद जैसे कि ये हैं, ये पूरे चैप्टर हमारे पास हैं। पहला चैप्टर ये बहुत सबसे बड़ा चैप्टर यही है, क्योंकि इसमें पूरे जितने भी 22 चैप्टर हैं इनका सार दिया हुआ है। अब दूसरा चैप्टर यहाँ से शुरू होता है। तो जैसे ही आपका दूसरा चैप्टर यहाँ से शुरू आप करोगे तो आप इनके बारे में पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, थोड़ा अंधेरा आपको लग रहा होगा, जैसे दिया गया है राज्य चिन्ह हो गया, राज्य पुष्प हो गया, तो इनकी जो जैसे जैसे ये दिया गया है राज्य पुष्प फोर एट डबल जीरो से छः हज़ार मीटर की ऊंचाई तक पाए जाते हैं। तो आपको इनकी ऊंचाई मतलब कितनी ऊंचाई पे पाए जाते हैं वो भी नोट करना है। इसके साथ ही इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। कितनी प्रजातियां हैं ये भी नोट करना है, और इसके बारे में कहाँ कहाँ ये लगता है, क्या क्या इनके उपनाम है, ये सब आपको यहाँ पर नोट करने हैं। इसके बाद जैसे ही आप यहाँ से आगे बढ़ोगे, ठीक है, सबके बारे में पढ़ते हुए आप चलेंगे, और उसके बाद जो यहाँ पर बॉक्स में कुछ दिया गया है, तो जो यहाँ पर बॉक्स में दिया गया है यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आपने सारे पढ़ लेने हैं, और अगर आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर ऐसी लगती हैं जो इम्पोर्टेंट हैं और आप भूल सकते हो उसे या आपको याद नहीं है, तो आप इस तरीके से इसके साइड में लिखते हुए चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको मतलब जब आप लास्ट में रिवीजन करोगे कि आपने जब पूरी बुक पढ़ ली है और एग्ज़ाम से एक या दो दिन पहले जब आप रिवीजन कर रहे होंगे, तो आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर साइड में आपकी लिखी हुई होंगी, तो आपको पूरा चैप्टर पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और जो ये बॉक्सेस में दिए गए हैं आप इनको नोट करते हुए चलेंगे और इनको इन पर विशेष ध्यान रखते हुए चलेंगे, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। देखो जगह जगह पे यहाँ पर बॉक्सेस दिए गए हैं और मैंने यहाँ पर कुछ नोट किया हुआ है, जैसे कि बीसवां हाई कोर्ट वगैरह जो भी है। उसके बाद यहाँ से आप आगे बढ़ेंगे तो लास्ट में आपको प्रारंभ की या प्रश्नोत्तरी दी गई है, ठीक है। तो ये प्रश्नोत्तरी आपको दी गई है। तो यहाँ पर सारे क्वेश्चन हैं जितने भी अभी तक पूछे गए हैं इस चैप्टर से, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन पूरे पूछे गए हैं और इनमें भी देखो इनके आंसर नीचे दिए गए हैं। तो आपको बिना आंसर देके ही इनको पहले सॉल्व करना है, फिर देखना है आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं या कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं। जैसे आप टेस्ट सीरीज करते हो उसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो जो आपको नहीं आ रहा है उनको एक साइड पे नोट करते हुए चलें जो आपके गलत हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर जैसे देखो मैंने यहाँ पर नोट किए गए हैं, तो इन सब चीज़ें जो आपको नहीं आ रहा है या जो आपको लगता है इम्पोर्टेंट है तो आप उनको नोट करते हुए चलें। अब दूसरा चैप्टर ये है, इसमें बिल्कुल सेम प्रोसीजर आपको अपनाना है, ठीक है। अब आगे मैं बताता हूँ और क्या चीज़ें यहाँ पर। कुछ चीज़ें हैं जैसे कि ये उत्तराखंड जनगणना 2011 वाला है, हालांकि अब नई जनगणना का डेटा आ जाएगा दो हज़ार तेईस में, तो आपको अभी तक यही जनगणना पढ़नी है और इसमें भी कुछ चीज़ें आपको चेंज करनी पड़ेगी। जैसे कि जैसे यहाँ पे दिया गया होगा उत्तराखंड का कौन सा क्रम है, क्योंकि अब जो जे एंड के है उसको दो भागों में डिवाइड करके उसके उसे यूनियन टेरिटरी बनाया गया है, तो उसी से उत्तराखंड का जो क्रम है राज्यों में वो थोड़ा ऊपर या नीचे हो जाएगा, ठीक। तो उसको आप करेक्ट करते हुए चलेंगे क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। और इसी तरीके से जो यहाँ पर अर्थव्यवस्था वाला जो पार्ट है, अर्थव्यवस्था वाले पार्ट में भी हमेशा चेंजेस होते रहते हैं, क्योंकि जो अलग-अलग सालों में बजट निकाले जाते हैं उन्हीं से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाते हैं और हमेशा आपको जो इकोनॉमी वाला पार्ट इसका है उसको अपडेट रखना पड़ता है, अपडेटेड रखना पड़ता है। तो आप उसको भी नोट करते हुए चलेंगे। दो तीन चीज़ें यहाँ पर हैं जो आपको आ, हमेशा अपडेट रखना है, जिनका एक इकोनॉमी वाला सेक्शन आपका है और एक जनगणना वाला सेक्शन आपका है और तीसरा जो सबसे लास्ट में आपका है, आ, जैसे ये हो गया यहाँ पर उत्तराखंड शौर्य परंपरा खेल पुरस्कार आदि, और इसी के साथ ही उत्तराखंड के जो जो महान विभूतियां हैं जिन्होंने कुछ अच्छा काम किया है उनके बारे में भी आपको अपडेटेड रहना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको नए नए पुरस्कार मिलते रहते हैं हर साल, तो उनके बारे में भी आपको जानना ज़रूरी है। इसके साथ ही लास्ट में ये वाला जो सेक्शन है उत्तराखंड समसामयिकी वाला, ये वाला जो सेक्शन है इसको भी आपको अपडेटेड रखना पड़ेगा और आपके पास यदि नई वाली किताब है तो उसमें सारा कुछ है। इसके बाद हम जो दूसरी रिव्यू लिस्ट Book Review बनाएंगे या दूसरा हम आपको देंगे कि जो विंसर की बुक है वो आपको कैसे पढ़नी है, तो उसके बारे में भी हम नई वीडियो बनाएंगे। तो ये है उत्तराखण्ड परीक्षावाणी का रिव्यू कहें हम या इसको कैसे पढ़ना है, तो ये सब आप लोगों के लिए है जो भी नए लोग हैं। हालांकि जो पुराने लोग हैं उन, उनको सब पता है, उन्होंने पूरी बुक पढ़ रखी है। तो नए लोग जो पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये Book Review है या उत्तराखण्ड परीक्षावाणी को कैसे पढ़ें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon, good luck, bye bye, take care.